नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। हमारे सामने एक सुंदर सी मेल हथेली है। आप पुरुष जातक हैं और देखिएगा आपकी हथेली में जो यहाँ पर ये वाला पर्वत है मरकरी का माउंट, वो धीरे धीरे सुंदर और अच्छी स्थिति में आ रहा है और बहुत जल्द ये शानदार परिणाम देगा। स्पष्ट तरीके से बता रहा है कि ऐसी सिचुएशन आने वाली है और ऐसी ये आपके अंदर खूबियां देने वाला है कि आप हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझेंगे भी और उसका फायदा भी लेंगे। और योजना बनाकर अगर अपने जीवन काल में ये आगे बढ़े तो एक बड़े स्तर तक पहुंचेंगे। हाँ, एक क्वालिटी आपके अंदर बहुत अच्छी चली आ रही है। आप जो भी कार्य प्रारंभ एक बार कर लेते हैं तो कभी भी उसे अधूरे में नहीं छोड़ते हैं, पूरा करके रहते हैं। और आने वाले समय में यही क्वालिटी आपके जीवन को निखार करके रखेगी। ये जैसे जैसे पुष्ट हो रहा है, आपके अंदर व्यापार की जो समझ है, व्यापार के जो गुण हैं वो निखर रहे हैं। चाहे अभी कुछ नहीं भी है तो भी ये स्पष्ट बता रहा है कि मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होने वाले हैं आप। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है अच्छी तरह से जान लेंगे और इसमें अपनी मार्केटिंग को बढ़ाएंगे। व्यापारिक कार्यों में आने वाले समय में विशेष सफलता की प्राप्ति होने वाली यहाँ पे दिखाई दे रही है और वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहने वाली है। साथ में अगर हम देखें ये उंगली भी पूरी तरह से झुक रखी है आपकी रिंग फिंगर की तरफ, स्पष्ट तरीके से बता रही है कि धन कमाने की ललक जबरदस्त रहने वाली है। और ये इसके पहले पूर्व तक पहुंच रही है तो व्यापार में उत्कृष्टता हासिल होने वाली है और उच्च वर्ग का व्यक्तित्व आपका रहेगा, श्रेष्ठ और सफल व्यक्ति आप होंगे। अपने बलबूते पे कुछ करने वाला जो गुण है ये एक्टिव हो रहा है, इसका लाभ आपको निश्चित तौर पे होने वाला है। लेकिन बीच में एक चीज देखिएगा, आपकी हथेली में एक धन की नुकसान करने वाली और कर्जा देने वाली रेखा भी है। इस रेखा का सबसे पहले आपको उपाय करना है। यहां पे आप देखेंगे तो आपकी हाथ में एक रेखा जो है निम्न मंगल से इस प्रकार आ रही है।
और अगर ध्यान से देखें तो एक रेखा इस प्रकार से आती हुई भी दिखाई दे रही है। भले ही ये बाद में इस पे जाके यहाँ मिल रही है, शानदार परिणाम दे रही है, लेकिन अभी इस प्रकार से आपकी रेखाएं आ रही हैं। ये तो अलग है, ये दो रेखाएं। अब देखिएगा ये रेखाएं सबसे पहले आपकी जो है जीवन की लकीर को काट रही है, किसी पर्वत पे नहीं पहुंच रही, बल्कि जो मुख्य रेखाएं हैं, प्रिंसिपल रेखाएं हैं, उन लकीरों को काट रही है, दूषित कर रही है और जीवन में जबरदस्त प्रभाव इसका पड़ता है। सबसे पहले ये जीवन की लकीर को काट रही है। तो क्या हो रहा है, जीवन में कदम कदम पर मुश्किलें आ रही हैं। सबसे पहले मुश्किल यही हो रही है कि जीवन में कदम कदम पे मुश्किलें आ रही हैं, पैसे रुपए को लेके। क्यों? क्योंकि ये करियर और धन की रेखा को दूषित कर रही है। तो पैसे रुपए को लेके माने कहीं ना कहीं जो है ऐसी स्थिति है कि रुपया आ नहीं रही रहा है और खर्चे बढ़ रहे जा रहा है और कर्जे की स्थिति आ रही है, माने कहीं ना कहीं कर्जे में डूब चुके हैं। ये इस स्थिति को बताता है। रोजगार को लेके कहीं ना कहीं उसकी वजह से रोजगार ठप पड़ गया है, आजीविका नहीं चल पा रही है। इनको लेके बहुत जगह उतार चढ़ाव आपको झेलने पड़ रहे हैं और उसका असर किस पे पड़ रहा है? मन और मस्तिष्क पे। तनाव की स्थिति, कर्जे की स्थिति, धन के नुकसान की स्थिति, व्यापार के नुकसान की स्थिति को ये बता रहा है। और इसका साथ कौन दे रहा है? इसका साथ दे रहा है आपका दूषित रूप में खड़ा शुक्र का पर्वत और उस पर बनने वाली स्थिति। जीवन काल में ये लगातार आपको संघर्ष दे रहा है और धन हानि हो रही है। व्यापार में कहीं ना कहीं ये नुकसान को दिखा रहा है और व्यापार में जो है चीजों को गड़बड़ कर रहा है। आगे की स्थिति बता रहा है कि खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा और खासकर अब जीवन में धन कमाने की स्थिति लेट ले जा रहा है। निश्चित तौर पे ये स्पष्ट दिखा रहा है कि छप्पन वर्ष की आयु के बाद बहुत अच्छा समय आपके जीवन में आने वाला है, लेकिन छप्पनवें वर्ष तक आपको थोड़ा सा जो है संघर्ष भी झेलना पड़ेगा और थोड़ा धन के मामले में भी जो है उतार चढ़ाव बने रहेंगे। लेकिन छप्पनवें वर्ष के बाद बहुत अच्छा समय आ रहा है। अगर कर्जा रहेगा भी, पीड़ा देने वाला कर्जा नहीं रहेगा। तो लेकिन तब तक क्या करना है, आपने उपाय करने हैं और जब आप उपाय करेंगे तो कोई ना कोई कार्य आपका चलने बैठ जाएगा। और कार्य कब चलता है? जब उपाय प्रॉपर तरीके से करते हैं, तीन महीने तक, छः से आठ महीने के बाद से हल्का परिणाम दिखने बैठ जाता है। अट्ठारह महीने के बाद से परिणाम अच्छा आने बैठ जाता है। तो चीज़ें बहुत अच्छे रूप में आएंगी और अच्छी रहेंगी। अब यहाँ पे कुछ चीज़ों को देखते हैं, पूरी हथेली का विश्लेषण। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखें तो आपका केतु का पर्वत, दो रेखाएं यहाँ पे हैं, भले ही बहुत ज़्यादा दोषित हैं लेकिन दो लकीरें हैं। इसका मतलब है स्वयं की मेहनत और स्वयं के परिश्रम के बल पे आप श्रेष्ठ सफलता को हासिल करेंगे। और यहाँ पे कह रहा है जो ये दौर चल रहा है छप्पनवें वर्ष तक का, थोड़ा संघर्ष भी रहेगा और कोई ना कोई चिंताएं भी बनी रहेंगी, लेकिन उसके बाद इसी संघर्ष के बदौलत आप जीवन में हर सुख को पाएंगे, हर सुख का अपने जीवन काल में भोग भी करेंगे। मानी बुढ़ापा आपका बहुत अच्छा और व्यवहारिक गुजरेगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएं अच्छे रूप में रहेंगी, ईश्वर में बड़ा विश्वास बना हुआ है, कैसी भी स्थिति आए अपने आराध्य के प्रति ये विश्वास बना रहेगा। मिडिल फिंगर अगर हम देखें ये पूरी तरह से झुकी हुई दिखाई दे रही है रिंग फिंगर की तरफ। कुछ ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। लेकिन एक चीज़ बहुत अच्छी है कि आपकी मानसिक जो क्षमता है वो बढ़ने वाली है और उसके साथ साथ आपकी आध्यात्मिक क्षमता भी अच्छी स्थिति, अच्छी क्वालिटी की रहने वाली है। स्वाभिमान में वृद्धि हो रही है, विवेक बहुत अच्छा जागृत हो रहा है और औरों की मदद भी करेंगे। नॉलेज बहुत अच्छा रहेगा और आने वाले समय में भाग्य प्रबल रूप में आपका साथ देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो बहुत बड़ा प्लस पॉइंट दिख रहा है। रिंग फिंगर पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में जो विस्तार पाने की इच्छा है वो बड़े रूप में दिखाई दे रही है, इसका लाभ होगा। अगर हम ध्यान से देखें तो आपकी ये दोनों उंगलियां बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही हैं, आपके वर्तमान समय को दिखा रही हैं। वर्तमान में धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत जरूरी हो गया है और इस समय जीवन का मात्र लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है। अच्छा भी है, चाहिए ही चाहिए। अगर हम दूसरी चीज़ों को देखें तो ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ, धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी और इसके ये पहले पौरवे तक पहुंच रही है तो व्यापार में उत्कृष्टता हासिल होगी, उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, श्रेष्ठतम सफलता प्राप्त होगी और अपने ही बलबूते पे अपने जीवन में बहुत बड़ा कुछ करेंगे।
अंगूठा अभी जो है छप्पनवें वर्ष तक थोड़ा संघर्ष को दिखा रहा है और जल्दबाजी में, भावनाओं में आके, किसी की बातों में आके अगर काम कर भी लिया तो धन हानि होने की संभावना भी दिख रही है। छप्पनवें वर्ष के बाद बहुत अच्छा समय दिखाई दे रहा है, बड़ा प्रबल समय आपका दिखाई दे रहा है। हाँ, अगर हम बात करें उपाय की, उपाय दूंगा, छः से आठ महीने के बाद थोड़ा प्रभाव पड़ेगा, अठारह महीने के बाद चीज़ें सामान्य स्थिति में आनी शुरू हो जाएंगी। हृदय की लकीर को अगर हम देखते हैं तो हृदय की लकीर पूरी रूप से जो है देवगुरु बृहस्पति की ओर बढ़ती हुई दिख रही है, अपना प्रभाव दे रही है। ये बहुत श्रेष्ठ है, सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व आपका है, नॉलेज बहुत अच्छा है, बुद्धिमान भी है, तेजस्वी भी है और प्रेम के मामले में भी बहुत सुंदर दिखाई दे रहे हैं। नाटकबाजी नहीं करते हैं, जिसको भी प्रेम करते हैं हृदय से करते हैं। अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व तो आपका शानदार दिख रहा है स्पष्ट रूप में। हाँ, स्वाभिमानी है, स्वाभिमान में कई बार अभिमान भी आता है, लेकिन दिक्कत वाली चीजें नहीं है। निर्मल हृदय का व्यक्तित्व है। जब इस रेखा का प्रभाव और इस लकीर का प्रभाव खत्म हो जाता है, मानी कर्ज और धन के नुकसान की जो रेखा है वो अपना प्रभाव खत्म कर लेती है, तो आपको मान, पद, प्रतिष्ठा या अपने कार्यों में बड़ी सफलता मिलने की संभावना दिख रही है। और इस लकीर और बृहस्पति के कारण आगे का जो जीवन है, चाहे जिस भी प्रकार से हो, चाहे व्यापार करे, चाहे नौकरी करे, चाहे और भी कोई काम करे, एक श्रेष्ठ जीवन आप व्यतीत करते रहेंगे, ये दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मस्तिष्क की रेखा देखें, बहुत सुंदर है, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा रहेगा, क्रिएटिविटी बहुत सुंदर रहेगी, अच्छी रहेगी। जीवन की रेखा पूरी तरह से हथेली को पार कर रही है, घुमावदार धनुषाकार है। ग्रहों के प्रभाव पड़ने पर छप्पनवें वर्ष के बाद जो धन की स्थिति है वो बहुत बड़े रूप में दिखाई दे रही है और परिवार के प्रति समर्पण दिखाई दे रहा है। एक रेखा इस प्रकार से जा रही है, ये व्यापारिक बुद्धि देती हुई दिख रही है, व्यापार के गुणों में बढ़ोतरी कर रही है और देखिएगा सफलता की स्थिति को पैदा कर रही है। आने वाले समय में सफलता अच्छी मिलेगी, लेकिन डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखें, ये वीक हो सकता है, पेट संबंधी परेशानियां आपको परेशान कर सकती हैं। करियर और धन की रेखा देखें, ये स्पष्ट है, निश्चित रूप से ये कोई दोष नहीं दे रहा है, लेकिन इन रेखाओं की वजह से आपको जीवन में कठिनाइयां सहनी पड़ रही है।
मनी ट्रायंगल बहुत अच्छा है। सत्तावनवें वर्ष से, 57 ईयर से इसका जबरदस्त फायदा मिलेगा। कहते हैं ना रोडपति से करोड़पति, इस प्रकार की स्थिति को ये पैदा कर रहा है और यहाँ से एक इस प्रकार से जा रही है। तो इसका फायदा सत्तावनवें वर्ष में जो है दो तरफा धन, दो स्रोतों से धन का आगमन होगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो एक बड़ा चतुष्कोण बन रहा है जो अनेक चीज़ों को दे रहा है, लेकिन ये चीज़ अड़तालीसवें वर्ष से दिख रही है। वैसे अगर राहु का प्रभाव नहीं पड़ता तो अड़तालीसवें वर्ष से जो है बहुत बड़ा चौवनवें वर्ष तक बहुत बड़े योग बन रहे थे, लेकिन राहु के प्रभाव पड़ने के कारण चीज़ें थोड़ी बिखर गई है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं इस प्रकार से जो है हल्की मछली का भी चिन्ह बन रहा है, रहस्यमय विद्याओं की तरफ भी आकर्षण ज़्यादा रहेगा और यहाँ पे एक त्रिकोण भी बन रहा है। आने वाले समय में ये बड़ी गाड़ी और बड़े घर की ओर इशारा कर रहा है और धन में अचानक बहुत बड़ी वृद्धि की ओर इशारा करता हुआ दिखाई दे रहा है। सम्मान बहुत अच्छा रहेगा, अपने कार्यों में विस्तार करेंगे। जीवन के काल के अगर हम बात करें तो आगे के जीवन में प्रसिद्धि भी मिलेगी और बड़ी सफलता भी मिलेगी, ये स्पष्ट तरीके से दिख रहा है। यहाँ पे अगर हम देखें ये आपका जो है शुक्र का पर्वत है, अति बली हो गया है, थोड़ा अनबैलेंस हो गया है, तो मानसिक परेशानियों को दे रहा है। किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा चिंता भी कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोच भी रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद भी अभाव की स्थिति दिखाई दे रही है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी सुख नहीं मिल पा रहा है, जिसे सुख कहते हैं वो सुख नहीं दिखाई दे रहा है। तो इसके लिए एक दिव्य योग ध्यान क्रिया मैं दे रहा हूं, उसको जरूर करिएगा। निश्चित रूप से उसका फल धीरे धीरे प्राप्त होगा, लेकिन बेहतरीन स्थिति का होगा। निम्न मंगल आपका जो है रेखाओं से भरा पड़ा है और बहुत गहरा है, तो कभी-कभी कंफ्यूजन की स्थिति, उलझन की स्थिति देता हुआ दिखाई दे रहा है और निर्णय लेने की जो ताकत है उसको थोड़ा छीण कर रहा है। अगर इसका शारीरिक विकार अगर ये उत्पन्न करने बैठ जाए तो नेत्र रोग देता हुआ दिख रहा है, आंखों में चश्मा वगैरह लग सकता है, ये दिखाई दे रहा है। शारीरिक ताकत कभी-कभी उसमें कमी महसूस हो सकती है। कभी-कभी शरीर के जो जोड़ हैं उनमें दर्द वगैरह हो सकता है और ज़्यादा अगर इसका प्रभाव पड़ा तो शरीर में कभी-कभी कंपन की समस्या भी उत्पन्न हो सकती है और इसका ज़्यादा ही प्रभाव पड़ जाता है तो ब्लड प्रेशर की समस्या आ सकती है, इसके पूरे संकेत दे रहा है। तो इसको ठीक करने के लिए एक दिव्य सूर्य क्रिया दूंगा, उसमें मंगल का उपाय दूंगा, जरूर करिएगा। ऊपरी मंगल आपका ठीक है, लेकिन थोड़ा क्षण भंगुर वाला गुस्सा, हल्का चिड़चिड़ापन रह सकता है, पराक्रम ज़्यादा दिखा रहा है तो थोड़ा ध्यान रखिए। वैसे ये मंगल ठीक है, आपकी बड़ी सहायता करेगा। बृहस्पति की देखिए स्थिति तो बृहस्पति शनि की तरफ झुका हुआ है कुछ समय तक, मानी एक डेढ़ साल तक अगर हम देखें तो परिवार को लेकर थोड़ी सी चिंताएँ बनी रहेंगी और थोड़ा सा चीज़ें सामान्य रह सकती हैं, इस और ये इशारा कर रहा है। लेकिन आगे आने वाले समय में जहां पारिवारिक सुख मिलेगा वहीं सांसारिक सुख भी अच्छा मिलेगा। शनि आपकी अच्छी स्थिति में कोई बुरे परिणाम नहीं दे रहा है, तो शनि की तरफ से कुछ नहीं है, बहुत शानदार दिखाई दे रहा है। सूर्य थोड़ा जो है डाउन स्थिति में दिख रहा है, जबकि लकीर बहुत अच्छी स्थिति में है। तो थोड़ा सा जो है जो प्रयास आपके द्वारा किए जा रहे हैं उसमें अभी पूरी सफलता आपको नहीं मिल पा रही है। जो आर्थिक स्थिति है वो बहुत अच्छी नहीं दिखाई दे रही है। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय मिलना चाहिए, क्रेडिट मिलना चाहिए, वो उस प्रकार से नहीं मिल पा रहा है। एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर नहीं रही है, निखर के नहीं आ पा रही हैं। और अगर हम बात करें ऐसे में जो आप व्यापार कर रहे हैं उसमें न तो वो विस्तार दिखाई दे रहा है, न फैलाव दिखाई दे रहा है, न उस प्रकार का नाम और यश दिखाई दे रहा है जो होना चाहिए। वो ग्रोथ कहीं ना कहीं रुकी हुई दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं व्यक्ति थोड़ा परेशान है, इस वजह से ये चीज़ दिख रही है। तो मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया, सूर्य उपासना दे रहा हूँ, उसको जरूर करेगा। बुध आपका बहुत अच्छा है, मैंने पहले ही बता दिया, लेकिन आपका चंद्रमा देखें पूरी तरह से अनबैलेंस है, जिसकी वजह से मन कई दफे गड़बड़ ज़्यादा रहता है और ज़्यादातर ये मानसिक परेशानी से आपको ग्रस्त रखता है। कई बार भावुकता भी देता है और देने की कोशिश भी कर रहा है, थोड़ा इमोशनली परेशान रहेंगे और अपने मन कभी-कभी कार्यों में नहीं लगेगा, मन अच्छा नहीं दिख रहा है, हो सकता है व्याकुल हो जाता होगा, भटक जाता होगा, ठीक है ना, और थोड़ा सा जो है मन गड़बड़ रहता होगा। थोड़ा अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का, मानी पेट का भी ध्यान रखें और ऐसे में नींद आने में थोड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। देखें उपाय में विधिवत तरीके से आपको तीन उपाय करने हैं। एक तो आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया करना ही करना है, जो शुक्र को भी ठीक करेगा, बृहस्पति को भी ठीक करेगा, चंद्रमा को भी ठीक करेगा। और दूसरा आपको जो है राहु का उपाय करना है, जो कदम कदम पर मुश्किलें, धन हानि, व्यापार हानि, ये सब कुछ दिखा रहा है। तीसरा, आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया और सूर्य उपासना जरूर करनी है, उसमें मंगल का भी उपाय दूंगा तो चीज़ें बहुत बेहतरीन रहेंगी। मानी उपाय इस प्रकार से दे रहा हूं मैं जो आप कर भी सकें, जिनका प्रैक्टिकल फायदा भी आपको मिले। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में भी विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको लाभ होगा। लेकिन ये इसके ऊपर डिपेंड करेगा आप उपायों को किस प्रकार से करते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।